तो दोस्तो ठीक हो ना आप सब Realme GT 7 Pro smartphone लाँच करने के बाद आप Realme launch करने वाला है Realme GT Neo 7 और यह पुरा का पुरा सिरीज होने वाला है यह smartphone लाँच होने वाला यह confirm हो चुका है इस smartphone का first look भी आ चुका है आप अपने स्क्रीन पर देख सकते हो कि यह smartphone दिखने में कैसा होगा पीछे के साड में आप लोग को triple camera setup देखने को मिल जाता है camera cutout थोड़ा अलग design का आप लोग को देखने को मिलता है triple camera setup होने वाला है और इसमें आप लोग को 50MP का main sensor देखने को मिल सकता है यह अभी confirm नहीं है तो इसका इस तरह आप लोग को look देखने को मिल जाएगा अगर बात करे specs की तो यह 6.6 inch का display के साथ launch होगा 7000mAh का battery मिल जाएगा 80W का charger होने वाला है और इसमें आप लोग को Dimensity 9300 Plus का chipset देखने को मिल जाएगा इसका अंतुतु score भी leak हो चुका है जो कि आप इस screen पर देख सकते हो तो यह smartphone अगले महिने यानि कि December में चाइना में launch होने वा है Realme GT 7 Pro smartphone वहां पे launch वा था 6000 mAh के battery के साथ लेकिन यहां पे जब आया तो इसका कम कर दिया गया और government में थोप दिया गया कि government के चकर में हमें इसका mAh कम करना पड़ा बट ऐसा नहीं है cost cutting करते हैं यह लोग इसलिए इस तरह करते हैं तो सायद यह smartphone इंडिया में जब launch होगा मतलब January 2025 में तो तभी इसका आप लोग को battery 5000 mAh या फिर 5800 के यह साथ देखने को मिले और अगर charger की बात करें तो charger आप लोग को same देखने को मिल जागा 80W का अगर price की बात करें कि इस smartphone का price आप लोग को कितिना देखने को मिल सकता है तो देखो चाइना में मतलब इसका price leak हो च तो कि आप लेना पसंद करोगे तो कमेंट में यही वला वताना और वीडियो अच्छा लोग पर इस वीडियो को like और चनल को subscribe कर देना इस smartphone से related कुछ भी और अगर पता चलता है तो मैं ऐसे ही आप लोग को वीडियो बना करके बता दूँगा लेकिन इसके लिए आप लोग